Hello everyone, welcome to Vats Education. Today we will discuss dispersion of light. देखो dispersion of light क्या होती है, जब भी वाइट लाइट किसी प्रिज्म से पास करती है तो वो सेवन कलर में स्प्लिट हो जाती है। इस फिनोमिना को हम कहते हैं dispersion of light. The phenomena of splitting of white light into seven colours after passing through prism is called dispersion of light. देखो मान लो ये आपके पास कोई प्रिज्म है, ए बी सी, इसका कोई ना कोई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। मान लो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू पी, प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। जब भी इसमें से वाइट लाइट, वाइट लाइट आप आ, का बेस्ट एग्जांपल सनलाइट है, जैसे यहाँ से सनलाइट पास करेगी तो क्या होता है, वो प्रिज्म से पास करने के बाद सेवन कलर्स में क्या हो जाती है, स्प्लिट कर जाती है। इस फिनोमिना को क्या कहते हैं हम, dispersion of light. क्लियर हो रही है आपको ये बात, ठीक है। अब इसका कॉज क्या है ये हम बाद में डिस्कस करते हैं। पहले देखो ये लाइट इस तरह से आ रही है, प्रिज्म में से पास करने के बाद ये क्या होगी, देखो डाइवर्ट हो गई, ये ऐसे तो पास नहीं कर रही है, ऐसे डाइवर्ट होगी। क्यों? Because यहाँ पे कौन सा फिनोमिना कर कर रहा है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, है ना। Because बाहर एयर, एयर है, रेयरर मीडियम है, और अंदर प्रिज्म किसका है, ग्लास का, है ना। तो अंदर क्या हो गया, denser medium, rarer to denser जा रही है, उसके बाद फिर डेंसर टू रेयरर आ रही है लाइट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन अकर कर रही है, इस वजह से ये डेविएशन हो रही है रे ऑफ लाइट की। अब देखो किस तरह से होगी, इसमें मैं थोड़ा सा आपको बता दूं ये वाला। मान लो ये आपके पास क्या है, एक प्रिज्म है ए बी सी। अब देखो यहाँ पे इंसिडेंट लाइट आ रही है, अब यहाँ बाहर एयर है, रेयरर मीडियम, और अंदर क्या ग्लास, डेंसर मीडियम। तो देखो यहाँ पे पहले हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं, ये नॉर्मल ड्रॉ किया, rarer medium to denser medium light enter कर रही है, तो कैसे जाती है, टुवर्ड्स the normal. वैसे तो इसको ऐसे जाना था अगर सेम मीडियम होता, है ना, पर अब देखो ये क्या करेगी, टुवर्ड्स the normal bend हो जाएगी, मीन्स ऐसे ना जाके नॉर्मल की तरफ को आएगी, तो ऐसे ना जाके ये इस तरफ को बेंड हो गई टुवर्ड्स the normal, इस तरह से जाएगी। क्लियर है यहाँ तक? ओके। अब देखो अगेन इसको डेंसर से कहाँ जाना है, रेयरर मीडियम, तो यहाँ भी नॉर्मल ड्रॉ करेंगे, ये हमने नॉर्मल ड्रॉ किया। अब डेंसर टू रेयरर जा रही है because बाहर एयर है, अंदर ग्लास है। डेंसर टू रेयरर जब जाती है तो कैसे बेंड होती है light, away from the normal. वैसे तो इसको ऐसे जाना था, बट अब क्या कर रही है वो, डेंसर टू रेयरर आ रही है, तो away from the normal, means normal से दूर जाना है उसको, अवे, तो इस तरह से बेंड हो जाएगी, है ना, इस तरह से बेंड हो जाती है ये। क्लियर है? ये किसकी वजह से हो रही है, because prism में क्या हो रहा है, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट हो रहा है, उसकी वजह से। क्लियर हो गया आपको ये चीज, है ना। इस, इस वजह से ये लाइट ऐसे एंटर करती है और इस तरह से डाइवर्ट हो जाती है। क्लियर? अब देखो आ, अगर हम कहें कि ये जो भी लाइट है ये कितने एंगल से डाइवर्ट हो रही है, वैसे ये वाली चीज़ हम नेक्स्ट वाले लेक्चर में अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे। उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, मीन्स कितने एंगल से लाइट क्या हो रही है, डाइवर्ट हुई है। यहाँ हम थोड़ा सा अंडरस्टैंड कर लेते हैं। देखो एंगल ऑफ डेविएशन क्या होता है, ये आपके पास इंसिडेंट रे है, अगर यहाँ पे सेम मीडियम होता तो इसको कैसे जाना चाहिए था, देखो ऐसे, इसको ऐसे जाना था, है ना, पर ये ऐसे तो नहीं गई, ये क्या हो गई, प्रिज्म में एंटर करने के बाद वो डाइवर्ट होगी, इस डायरेक्शन में ऐसे निकल रही है बाहर, है ना। तो कितने एंगल से डाइवर्ट हुई, वैसे इसको ऐसे जाना था पर ये कैसे गई, ऐसे गई। तो इस वाली चीज को यहाँ पे ज्वाइन करवाओ, ये वाली चीज, जो ये वाला एंगल है, ये वाला एंगल, इसको ऐसे जाना था, कौन कौन सा एंगल है देखो किस किस के बीच में, इसको कैसे जाना था, ऐसे जाना था स्ट्रेट, बट ये डाइवर्ट हो गई, कितना, इस तरफ को डाइवर्ट हो गई, मीन्स इतने एंगल से डाइवर्ट हो गई, ऐसे जाना था बट ये इतने एंगल से डाइवर्ट होके यहाँ से निकली, इसे हम कहते हैं एंगल ऑफ डेविएशन, डेविएशन, और इसे हम करते हैं डेल्टा से डिनोट, ठीक है, एंगल ऑफ डेविएशन कहते हैं इसको। क्लियर होगी आपको ये वाली बात। अब देखो ये dispersion of light जो है, ये इसका कॉज क्या है, क्यों होती है dispersion of light. तो देखो dispersion of light इसलिए होती है because जितनी भी वेवलेंथ्स होती है ना, उनके लिए जो भी आपके पास प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसकी वैल्यू अलग-अलग होती है। देखो मैं रिपीट कर रही हूं, हर एक वेवलेंथ के लिए जो प्रिज्म का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू है वो अलग-अलग होती है। अब जब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अलग-अलग होगी हर वेवलेंथ के लिए, है ना, तो क्या होगा, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा, ज्यादा होगा, जिस भी वेवलेंथ के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज्यादा होगी वो ज्यादा डाइवर्ट होगी, है ना। देखो जब भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज्यादा होती है तो क्या होती है, ज्यादा डेविएशन होती है उसमें, ठीक है। अब देखो हो क्या रहा है, अभी यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स बन रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है, because अलग-अलग कलर की वेवलेंथ क्या होगी, अलग-अलग होगी, है ना। सभी रेड की वेवलेंथ अलग होगी, वायलेट की वेवलेंथ अलग होगी, ऑरेंज की अलग होगी, है ना। हर कलर की वेवलेंथ क्या है, अलग-अलग है। और हमने क्या कहा, अलग-अलग वेवलेंथ के लिए जो प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, या कोई भी आप रिफ्रैक्टिव मीडियम ले रहे हो, यहाँ प्रिज्म है, है ना, तो अलग-अलग कलर की जो वेवलेंथ होगी उसके लिए जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू है प्रिज्म की वो अलग-अलग होगी। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू अगर अलग-अलग होगी तो वो जो भी कलर है वो क्या करेंगे, अलग-अलग एंगल से डाइवर्ट करेंगे। जब अलग-अलग एंगल से डाइवर्ट करेंगे, सेम एक ही एंगल से तो नहीं डाइवर्ट कर रहे हैं, अलग-अलग एंगल से डाइवर्ट कर रहे हैं, इसीलिए डिस्पर्शन टेक प्लेस करती है। क्लियर हुआ आपको क्या है? देखो cause of dispersion, dispersion take place because the refractive index of the refracting medium is different for different wavelength. अलग-अलग वेवलेंथ के लिए जो आपके पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू है वो क्या होती है, अलग-अलग होती है।
और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जिसके लिए, जिस भी वेवलेंथ के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज़्यादा होगी, जितना ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतनी ज़्यादा डेविएशन होगी उस कलर की। ठीक है, अब देखो, अब देखो पहले हमें ये पता लगाना है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वेवलेंथ के साथ कैसे वेरी करता है। Refractive index mu is inversely proportional to wavelength. Wavelength के कैसे वेरी करता है? इनवर्सली वेरी करता है वो। अगर वेवलेंथ ज्यादा होगी तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम, और अगर वेवलेंथ कम हुई तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू क्या होगी? ज्यादा होगी। क्लियर है? और जो आपके पास एंगल ऑफ डेविएशन है डेल्टा, जो हमने अभी बताया है ना, angle of deviation is directly proportional to refractive index. ये वाली चीज देखो, अभी हम नेक्स्ट लेक्चर में ये वाली चीज डिराइव करेंगे कि कैसे एंगल ऑफ डेविएशन जो है डायरेक्टली वेरी करता है किसके, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के। अभी आप ये चीज याद रख लो। अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू ज्यादा होगी किसी भी कलर के लिए, है ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू जिस भी कलर की वेवलेंथ के लिए उसकी वैल्यू अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की ज्यादा हुई तो वो कलर क्या करेगा, मोर डाइवर्ट करेगा, because ये डायरेक्टली वेरी करते हैं। क्लियर? ये देखो, ये दोनों चीजें हमने यहाँ पे राइट डाउन कर ली। पहले जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो वेवलेंथ के इन्वर्सली वेरी करता है और जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो डायरेक्टली वेरी करता है एंगल ऑफ डेविएशन से। क्लियर हो गया? अब देखो ये चीज आप अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाओगे कि ये वाला पैटर्न क्यों बनता है। देखो ये इस तरह से जब भी ये लाइट यहाँ पे देखो, ये जो डिस्पर्शन टेक प्लेस करता है, यहाँ सबसे ऊपर रेड कलर होता है और यहाँ पे वायलेट कलर होता है, इस तरह का पैटर्न बनता है। ये विवग्योर आपने बहुत बार पढ़ा होगा ये, है ना। विवग्योर का मतलब क्या है, देखो ये वाला, ये वी से वायलेट कलर और आर से रेड कलर, इस तरह से बनता है ये पैटर्न। मतलब जो सबसे ज्यादा डाइवर्ट होती है लाइट वो कौन सा होगा कलर, सबसे नीचे पहले वायलेट, फिर इंडिगो, फिर ब्लू, फिर green, yellow, then orange and then red. सबसे कम डाइवर्ट कौन कलर हो रहा है, रेड, और सबसे ज्यादा डाइवर्ट कौन हो रहा है, वायलेट कलर, ये वाला कलर। तो देखो अब हमें पता है सब जो आपके पास रेड कलर है, जो रेड कलर की वेवलेंथ होती है वो क्या होती है, सबसे ज्यादा। रेड कलर की वेवलेंथ सबसे ज्यादा होती है और वायलेट की वेवलेंथ कम होती है। ठीक है, वायलेट की वेवलेंथ क्या होती है, कम, और रेड की वेवलेंथ क्या होती है, ज्यादा। क्लियर है? अब देखो, अब हम क्यों कह रहे हैं कि रेड जो है वो कम डाइवर्ट कर रहा है, वायलेट ज्यादा डाइवर्ट कर रहा है, क्यों? क्योंकि देखो अभी रेड कलर के लिए वेवलेंथ की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है वायलेट से। देखो रेड कलर की वेवलेंथ क्या है, वायलेट से ज्यादा है, है ना, ये चीज हमें पता है। अब देखो जो आपके पास वेवलेंथ है वो इन्वर्सली वेरी कर रही है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के, तो इसका मतलब रेड की वेवलेंथ ज्यादा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होगा रेड कलर के लिए, प्रिज्म का कम होगा as compare to violet, because ये इन्वर्सली वेरी कर रहे हैं, है ना। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किस कलर के लिए, रेड कलर के लिए क्या होगा, कम होगा as compare to violet colour. Clear हो रहा है? और, और क्या कहा था हमने, ये दोनों डायरेक्टली वेरी करते हैं, refractive index of angle and angle of deviation. अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रेड कलर के लिए कम है तो वहाँ पे रेड कलर की डेविएशन भी कैसी होगी, कम होगी वायलेट से, because ये डायरेक्टली वेरी करते हैं। इसलिए जो रेड कलर है वो क्या करता है, सबसे कम डाइवर्ट करता है as compare to violet, violet ज्यादा डाइवर्ट करता है। आपको क्लियर हुई ये चीज? देखो वही चीज हमने राइट डाउन की, thus the red colour is deviated the least and violet is deviated the most. Red come divert हो रहा है, देखो ये ऐसे करके इतनी सी, इतना सा ही डाइवर्ट हुआ, बट वायलेट कलर क्या हुआ, यहाँ से आई और इतना डाइवर्ट हो गया, ज्यादा डाइवर्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि हमने क्या कहा, रेड कलर की वेवलेंथ क्या होती है, ज्यादा होती है। वेवलेंथ अगर ज्यादा है तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इन्वर्सली वेरी कर रहा है, तो रेड कलर के लिए प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसकी वैल्यू क्या होगी, कम होगी वायलेट से, because ये इन्वर्सली वेरी कर रहा है। और अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की वैल्यू कम है तो वो डाइवर्ट भी कम होगा, और जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, जैसे वायलेट का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, वायलेट के लिए, अ, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा है, तो वो ज्यादा डाइवर्ट होगी, इसलिए वो ज्यादा डाइवर्ट हो रही है और रेड कम डाइवर्ट हो रही है। क्लियर हो रहा है ये वाली चीज आपको? ओके, अब देखो ये वाली चीज हम यहाँ से भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि किसमें डेविएशन ज्यादा होगी। हमने क्या कहा, रेड कलर में डेविएशन क्या हो रही है, कम हो रही है एज कंपेयर टू किसके, वायलेट के। देखो इसको हम इस तरह से भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं, यहाँ पर भी किस तरह से, ये मान लो आपके पास एक प्रिज्म है, है ना। अब देखो यहाँ से आई व्हाइट लाइट, क्लियर, एक ऐसे चली गई, मान लो ये वाला कौन सा आपके पास, ये आपके पास रेड कलर के लिए है, और ऐसे आई और दूसरी वाली ज़्यादा डाइवर्ट हो रही है इस तरह से, और ऐसे बाहर को जाएगी। ये वाला कौन सा है, मान लो आपके पास वायलेट कलर है। तो देखो हमने क्या कहा, एंगल ऑफ डेविएशन रेड के लिए क्या है, कम है। वैसे तो यहीं से दिख रहा है ना, पर देखो यहाँ ड्रॉ भी कर लेते हैं किस तरह से। अगर इसको देखो इसने जाना था तो क्या एंगल ऑफ डेविएशन कैसे निकालते हैं, वैसे इसको इस तरह से जाना था इंसिडेंट रे को, है ना, बट ये क्या हो गई, इस वाले रेड वाले कलर में इतनी डाइवर्ट हो गई, इसको हम बैकवर्ड में ऐसे करते हैं, तो ये वाला जो एंगल है, ये वाला एंगल कौन सा हो गया, देखो ब्लैक कलर से कर रही हूँ मैं, ये एंगल क्या है, ये एंगल ऑफ डेविएशन है किसके लिए, रेड कलर के लिए। और इस वाले केस में देखो वायलेट में ये ऐसे जानी थी पर ये इतनी डाइवर्ट हो गई, इसको भी बैकवर्ड में करो, देखो इस तरह से होगा ये वाला। तो ये वाला एंगल कौन सा, यहाँ से लेके ये वाला एंगल, ये, ये किसके लिए हुआ, वायलेट के लिए हुआ।
तो देखो एंगल ऑफ डेविएशन रेड के लिए कम हुई और वायलेट के लिए क्या हो रही है, बहुत ज्यादा हो रही है, है ना। तो यहाँ से प्रूव हो गया, देखो ये रेड के लिए कम है as compare to violet. Clear है? ओके, तो देखो आज हमने dispersion of light के बारे में अंडरस्टैंड किया। हम अपने नेक्स्ट वाले लेक्चर में एंगल ऑफ डेविएशन की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। आई थिंक आपको क्लियर हो गया। Okay, thank you.